नमस्कार जी आज हम एक रूटीन मेंटेनंस करेंगे इसमें एंटी रोर बाल रहता है उसका इंड होता है इस टाइब का आज हम इसे बचाएंगे अगर यह केले अगर यह खराफ हो जाएगा तो एक हजार का है लेकिन अगर हम इसका प्रिकोशन करेंगे तो यह हभी सुर्प अपने यह सब्सक्राइब करेंगे अपना इंडिपेंडेंट होता है वह भी यह अगर यह टायर उपर जाये ना उसको पता भी नहीं लगेगा लेकिन पीछे लेफ स्प्रिंग में पूरा एक सेगमेंट होता है तो क्या है कि जब वह उपर जाता है ना तो नीचे वाले को कि वह उसको रोकेगा अगर यह जादा नीचे जाएगा तो इसको रोकेगा कुल मिलाके इनको बैलन्स बनाता है तो यह जो टायर है इसको उठने से बचाता है इसलिए एंटी रोल बार कहा जाता है और साथ में आपको एक और बात बता दूँ जैसे आपका बुलैरो नाइन सीटर आती है उनमें पीछे भी होता है आप यार सी सस्पेंसन देखते होगे उठार में अपनी बुलैरो में एक् पीछे भी एही अंटी रोल बार इससे रोल कम होता है रोल मतलब अनीवन जम के पूजा सीधे उठ गया एक डबाए ही रह गया तो ये चीजे आपस में कनेट करती है अब ये जो एसेंबली है आप देख रहे हो ये जो रबर है ये सिर्फ बीस रुपए में आती ये वाली इसे बच जाएंगे नहीं तो ये फिर ऐसा हो जाएगा ये दिखिए ये पूरा दपता है दिखा तो मैं कि इस पेस हो गया इसके अंदर और ये प्रीवी हो गया कि इसे बचाने के लिए आप 20 रुपए का ये ला सकते हैं रबर अब ये आप सोचोगे कि वाली ब्लैक है और ये वाली ट्रांस्परेंट है तो मैं लेने गया था तो हैं तो रेलेटिवी कहें कि ये वाली आप ले जाओ ये ज्यादा मजबूत होती है पर हाँ ये आवाज करती है देखते हैं जाता सही चलेगा तो ठीक है ने तुठा के बाहर फिक देने दूसरी लागा चले इसे स्टॉल करते हैं 17 नंबर के दिन चलकती है इसमें आप नीचे देख रहो इसको खोलना है तो हम इसे भी खोलें इसे भी से 17 नंबर ही है अभी हमारा नीचे का तो निकल आया है इस नट को भी खोलना पड़ेगा ये बुस निकलना पड़ेगा ये अपना खुल चुका है अब ये उपर आ जाएगा ये ये पूरा बुस बाहर आ देखो इसकी हालत देख रहे है ये उबर टाइट करते की वज़ए से उबर टाइट कर दिया ये देखिए ये मेरा सही है जहां पर मैं खड़ा कर रहा हूं वहां पर खड़ा हो रहा है और प्ले भी नहीं है उसमें जो प्ले था आपको मैंने दिखाया था ये देखिए मैं जहां पर खड़ा कर रहा हूं यह अपनी आप वापस नहीं आना चाहिए तो आप हम इसमें राते हैं रबर दो चीजे आप ध्यान रखिएगा आपके जो यह मोटे वाले वाशर हैं यह सब से उपर जाएगा और एक सब से नीचे जाएगा समझ रहे हैं यह जो हलके वाशर है यह आपके इस जो जहां पर ज नीचे लगेगा तो इसका ध्यान रखेगा उल्टा पुल्टा मर्शिट कर दीज़ेगा तो यह आपका लग चुका है यह भी मैंने टाइट कर दिया है और यह भी टाइट कर दिया है कि बहुत टाइट नहीं करना है नहीं पिछली बार की तरफ फिर से यह फटा जाएगा यह अपना लगी चुका है बेकुप बराबर इन सारे नटों को आप अच्छा खासा टाइट कर सेंगे ठीला नहीं होना चाहिए यह लॉकनट होता है यह जल्दी नहीं खुलता पर इनको तो बहुत अच्छे सकतिएगा तो रैचेट पे ज्यादा भरुस्वा मत करिएगा अच्छी टमी से अच्छी सी ताइट करिई यह जो बुस होता है न यह आपको स्मूथ बनाते हैं आपके इस राइलेत को साथ में आपकी ज Random उनको जटका कम देते हैं यही जब कड़े आते हैं तो इनमें फॉस्ट्री जटका लगता ऐसे ऐसे फिर इनमें गैप आ जाता यह खराब हो जाता है यह बीस रुपय का एक तो तुब आप खरीदो के तो 40 रुपय का यह मेरा सही है मेरे को next time यह काम करेगा यह देखो आप ब जार रुपय बचाते हैं और मैं इसी तरीके से मेंटेनल्स करता हूं मैं बड़ी चीच को नहीं करता हूं कि छोटे से छोटे पार से अपना काम में हो रहा है चोटी-छोटी चीचे मैं वेट नहीं करता कि भाई साब जो खराफ हो जाएगा तब करेंगा चलता रहेगा खेरे कि यह है देखते हैं तो एक डाल दूँगा नीचे वाला मैंने बहुत टाइट कर दिया तो चांसर से हैं कि खराफ हो जाएगा तो अब यहां एक दिन बाद इसको फिससे मैं टाइट करूंगा हर कप्ल का यह धीला होगा फिर टाइट करूंगा छोटी-छोटी चीज कि आपको बड़े खार्चे से बचाते हैं कि मैं आपसे हर चीज सेयर करता हूं इसलिए लगता हो कि डेली गाड़ी खराप होती है कि मिलते हैं आपसे किसी और धन्यवाद